अस्सलाम वालेकुम hello everyone, welcome to my channel food and health. आज मैं आपके साथ आलू और फ्रेंच बीन्स की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करूंगी और इसकी ख़ास बात यह है कि हम इसे कुकर में बनाएंगे। बिल्कुल कढ़ाई वाले टेस्ट पे ये बनके तैयार होती है। तो चलिए इसी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें फ्रेंच बीन्स को धो के साफ़ कर लेना है, इनको थोड़ा सा ड्राई कर लेना है। उसके बाद छोटा-छोटा हम इसको कट कर लेंगे। उसके बाद कुछ प्रिपरेशन हम पहले से करके रखेंगे। इसमें थ्री से फोर ये मीडियम साइज़ की अनियन को मैंने फाइनली चॉप कर लिया है और जिंजर गार्लिक को क्रश कर लिया है। दो ग्रीन चिलीज़ को चॉप किया है और दो बड़े-बड़े टमाटर को भी ये रफली चॉप कर लिया है। इसके बाद मैंने आधा किलो आलू को छील करके इस तरह से लंबा-लंबा टुकड़ों में कट कर लिया है। अब चलते हैं इसकी कुकिंग की तरफ। हमने कुकर लेना है, उसमें दो टेबलस्पून ऑयल डालना है और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें हींग डालेंगे और ज़ीरा डालेंगे। आप ऑयल इसमें मस्टर्ड ऑयल यूज़ करें, उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी में। उसके बाद हमें इन आलूओं को जो हमने अभी कट करके रखे हैं इनको अच्छे से शैलो फ्राई करना है और कोशिश करनी है तब तक फ्राई करना है जब तक इन पे हल्के से मार्क्स आ जाएं। इससे हमारी सब्ज़ी बेहद टेस्टी होने वाली है। और इस जब थोड़े से आलू फ्राई हो जाएंगे फिर हम बीन्स डाल करके बीन्स के साथ भी दोनों चीज़ों को एक साथ फ्राई करेंगे। तो बीन्स का भी जो कच्चापन होता है वो निकल जाता है और बीन्स की सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है अगर इस तरह से हम थोड़ा सा शैलो फ्राई कर लेते हैं। इस फ्राइंग के प्रोसेस को क्विक करने के लिए हम इसमें थोड़ा सा नमक और हल्दी भी ऐड करेंगे। उससे टेस्ट तो एनहेंस होगा ही, लेकिन जो फ्राइंग का प्रोसेस है वो भी थोड़ा जल्दी हो जाता है। इसको लगातार हम चलाते रहेंगे और भूनते रहेंगे मीडियम हाई फ्लेम पर। अब मैं इसमें हाफ़ टी स्पून सॉल्ट और हाफ़ टी स्पून ही टर्मरिक पाउडर ऐड कर रही हूँ। हमें आगे भी सॉल्ट और हल्दी को ऐड करना है, तो इसलिए हमें इस चीज़ का ध्यान रखते हुए डालना है। बस इसको बहुत थोड़ा सा डालना है ताकि फ्राइंग अच्छे से हो जाए और इसको हम चलाते रहेंगे, भूनते रहेंगे। थोड़ी देर में मुश्किल से दस से बारह मिनट लगेंगे इसको भुनने में और ये एक बेहतरीन कलर इस पर आ जाएगा। बीन्स भी हमारी तैयार हैं और आलू भी भुन गए हैं। आलू को इससे ज़्यादा भी आप फ्राई करेंगे तो वो भी टेस्टी लगेंगे। आप इस प्रोसेस से कढ़ाई में भी इस सब्ज़ी को बना सकते हैं, उसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, बाकी टेस्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, टेस्ट बिल्कुल सेम होगा। तो हमें जल्दी बनाना है और बढ़िया बनाना है। सेम कुकर में मैंने मस्टर्ड ऑयल पहले से थोड़ा गर्म करके रख लिया था, वो ऐड कर दिया है। सबसे पहले जिंजर गार्लिक को जो मैंने क्रश करके रखा था वो ऐड करेंगे और ग्रीन चिलीज़, और इसको थोड़ा सा भूनेंगे। इतना भूनेंगे कि हल्का सा ये ब्राउन हो जाए और ये इसका जो एरोमा है वो रिलीज़ हो जाए। अगर आप क्रश करके नहीं डालना चाहते हैं जिंजर गार्लिक तो आप पेस्ट भी डाल सकते हैं। इसके बाद हम चॉप किया हुआ अनियन डाल देंगे और आप इसमें देखिए कि सब चीज़ें हम चॉप करके डाल रहे हैं, हमने कुछ भी चीज़ पेस्ट में नहीं डाली है। तो ये चॉप किए हुए मसाले पे जो सब्ज़ी बनती है उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसके बाद हम थोड़ा सा अनियन को भूनेंगे, हमें कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना है, बस थोड़ी पिंक हो जाए, हमारी अनियन सॉफ्ट हो जाए, इतना भूनना है। उसके बाद मैंने कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल दिया है टू टीस्पून और आप नॉर्मल भी डाल सकते हैं, इससे कलर अच्छा आता है। और टू टीस्पून मैंने कोरिएंडर पाउडर इसमें ऐड कर दिया है। वन टीस्पून सॉल्ट एडजस्ट करते हुए टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि थोड़ा सा हमने भूनने में भी डाला था पहले। और हाफ़ टी स्पून टर्मरिक हम इसमें और ऐड करेंगे। और उसके बाद टू टीस्पून इसमें हम रोस्टेड ज़ीरे का पाउडर डाल देंगे। ये सारे मसाले डाल के थोड़ा सा भूनेंगे और उसके बाद जो हमने रफली चॉप करके रखे थे टोमेटोज़ वो ऐड कर देंगे। तो मसाला जले नहीं, इसलिए फ्लेम को एकदम स्लो कर दें, सिम पे कर दें और उसके बाद हम इसमें टोमेटोज़ ऐड कर देंगे। अब क्योंकि मसाले भी हैं, नमक भी है, तो टमाटर इसमें थोड़े से सॉफ्ट हो जाएँगे और बहुत अच्छी सी एक ग्रेवी बन जाएगी। तो उसके लिए हमें टमाटर को सॉफ्ट करने के लिए ज़रूरी है कि हम दो तीन मिनट के लिए इसका जो कुकर का लिड है उसको उस पर ढक दें और तब तक वेट करें जब तक ये टमाटर अपना मॉइस्चर रिलीज़ कर दें और थोड़े से सॉफ्ट हो जाएँ। इस तरह से जब ये मसाला अच्छे से भुन जाएगा और टेंडर हो जाएँगे टोमेटोज़, फिर हम शैलो फ्राई किए हुए आलू को और बीन्स को इसमें ऐड कर देंगे। बहुत अच्छे से मिक्स देना है, मसाले से अच्छे से मिला देना है बीन्स को और आलू को, और चाहें तो आप यहाँ पे सॉल्ट वगैरह टेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें बहुत थोड़ा सा पानी डालेंगे, मुश्किल से दो टेबलस्पून, बस थोड़ा सा छींटा देना पानी का ताकि सब्ज़ी हमारी लगे नहीं। और इसे अच्छे से मिक्स करके हम छोटे छोटे दो विसल देंगे, क्योंकि पानी इसमें बहुत थोड़ा सा है, थोड़ा सा टमाटर का मॉइस्चर है, उसी में सब्ज़ी गलेगी और हमें ज़्यादा पानी बिल्कुल नहीं डालना है, लेकिन हमें सीटी का ध्यान रखना है। कुकर की जो विसल है वो रुकनी नहीं चाहिए और छोटी छोटी इसमें विसल आएंगी, बस दो विसल आते ही फ़ौरन कुकर को जो है आपने गैस को ऑफ़ करके कुकर को छोड़ देना है। आधा इसका जो प्रेशर है आप खुद रिलीज़ होने दें और आधा खुद निकाल दें। इसके बाद हम सब्ज़ी को खोल के देखते हैं। सब्ज़ी हमारी बेहतरीन एकदम तैयार हो गई है। ये बिल्कुल भी घुली नहीं है, एकदम अलग-अलग बनी है, खिली-खिली बनी है, जैसे कि कढ़ाई में बनती है। और इसमें बिल्कुल भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर भी नहीं है। किसी वजह से थोड़ा बहुत पानी आपको लगे तो थोड़ा सा फ्लेम पे दो तीन मिनट कुकर को रख के आप उसको इवेपोरेट कर सकते हैं। आलू भी आप देख सकते हैं कितना अच्छा सॉफ्ट हो गया है। लास्ट में हम इस पे हरा धनिया पत्ता डालेंगे और इसको सर्व करेंगे। तो ये गर्मा गर्म aloo french beans की सब्ज़ी हमारी तैयार है। आप इसे रोटी के साथ या पराठे के साथ जैसे चाहे एंजॉय करें। ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है। आजकल फ्रेंच बीन्स सीज़न में है और इनके बहुत हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं। इनको हरी फलियाँ भी कहा जाता है। तो आपके यहाँ इनको क्या कहते हैं इन फ्रेंच बीन्स को, और आपको ये पसंद है या नहीं मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी कैसी लगी आपको, उम्मीद करती हूँ अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरी कोई न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो इस तरह से तो फाइनली हम इसको धनिया पत्ता से गार्निश करेंगे और गर्मा गर्म एंजॉय करेंगे। ये टिफ़िन के लिए भी एक बेहतरीन ऑप्शन है, आप इसको लंच बॉक्स में और टिफ़िन में भी कैरी कर सकते हैं। फिर मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ एक न्यू वीडियो में। टिल then happy cooking, अल्लाह हाफिज़।